नमस्कार दोस्तों, रंजीत तंजोर आर्ट में आपका स्वागत है। और कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत मज़े में होंगे आप। मैंने अभी शिव परिवार पेंटिंग फाइनल हुई है, छः दिन के अंदर अंदर पेंटिंग बनी है और ये दिन रात काम चला है शिव परिवार पेंटिंग में, क्योंकि कल भटिंडा, मतलब ये आज भटिंडा निकल जाएगी और कल ज्वेलर्स, ज्वेलरी, ज्वेलर्स है, है उनका शोरूम का उद्घाटन है, तो वहाँ पे पेंटिंग लगनी है। तो बस वो आज अभी थोड़ी देर बाद रवाना हो जाएगी। सिर्फ वीडियो बनते से ये पैकिंग स्टार्ट हो जाएगी और पेंटिंग भटिंडा, भटिंडा के लिए रवाना हो जाएगी। तो शिव परिवार पेंटिंग कैसी बनी है मैं दिखाता हूँ आपको। ये है <clears throat> शिव परिवार पेंटिंग, बयालीस इंच बाय बावन इंच, ये साढ़े तीन फीट और साढ़े तीन बाय चार फीट और चार इंच फिक्स साइज थी, उस हिसाब से पेंटिंग बनी। हम लोग फिक्स साइज के हिसाब से भी बनाते हैं, कस्टमाइज भी करते हैं। अगर आपके घर में कोई लंबाई ज़्यादा है तो पेंटिंग में हम एक्स्ट्रा स्केच करके कुछ ऐड करते हैं और पेंटिंग उस हिसाब से बनाते हैं। अगर चौड़े ज़्यादा है तो उस हिसाब से बनाते हैं। अब इनके यहाँ पर साढ़े तीन फीट चौड़ी की जग, जगह थी पेंटिंग की, उस हिसाब से ही ये पेंटिंग बनी है। और इतना ही जैसे एक चीज़ हम पकड़ते हैं, जैसे कि चौड़े इसमें साढ़े तीन फीट है, तो उस हिसाब से बावन इंच लंबाई बैठी है, तो ये बनी है। तो जो भी साइज हो, आप लोगों को जो भी सब्जेक्ट हो पेंटिंग से संबंधित, वो सारी चीज़ बनाते हैं। ये प्लेन पेंटिंग है, थ्री डी पेंटिंग नहीं है। जैसे थ्री डी पेंटिंग तो जैसे तिरुपति बालाजी है या हमारे ये खाटू श्याम जी, राम दरबार, इस तरह से थ्री डी काफ़ी बनी हुई पेंटिंग मेरे पास है, काफ़ी कलेक्शन रहता है मेरे पास। और प्लेन पेंटिंग का भी रहता है, जैसे पिछवाई पेंटिंग हो गई, गणेश जी, बांके बिहारी जी, श्रीनाथ जी, खाटू श्याम जी, हर तरह की पेंटिंग होती है। तो ये सारी थ्री डी पेंटिंग है। प्लेन पेंटिंग में क्या होता है कि जहाँ पर हमको गोल्ड लगाना है वही पार्ट हम उठाएंगे कोनिंग से। जैसे हमको यहाँ गोल्ड लगाना है तो ये एम्बोस से उठाया हुआ है, ये सारा एम्बोस से उठाया हुआ है।
एम्बोस से उठाने के बाद में उसके बाद में गोल्ड लगता है। जैसे ये गोल्ड लगा हुआ है पूरा, वो उसके बाद गोल्ड के ऊपर भी काम होता है, जो बारीक काम होता है। और शिव जी की धोती में, मृगछाल में भी गोल्ड का ही, गोल्ड ही लगा रखा है और उसको सेटिंग से उठा रखा हमने। तो गोल्ड लगने के बाद गोल्ड के ऊपर काम, फिर कलर स्टार्ट होता है, प्लेन कलर भरा भरा है, उसके बाद बारीक ब्रश से पूरी शेडिंग लगी हुई है। उस शेडिंग के बाद डिजाइनिंग है और चेहरे, चेहरा बनाने का काम होता है और साथ साथ फिर उसी टाइम ये गोल्ड नगों का काम भी होता है। तो इस तरह से पेंटिंग का पूरा प्रोसेस है बनने का। कोई भी पेंटिंग आप बता सकते हैं। कई पीस तो हमारे यहाँ ऐसे बनते हैं कि जैसे कि क्लाइंट के मन में ही वो चीज़ होती है कि हमारे भगवान इस तरह से सजाना है, इस तरह से बैठे हुए होना चाहिए, इस तरह से खड़े हुए होना चाहिए, इनके साथ सेवादार ऐसे होना चाहिए। ये सारी चीज़ भी हम स्केच करके बताते हैं और उसी हिसाब से फिर हम, मैं पेंटिंग बनाता हूँ और स्केच भी पूरा फाइनल कराता हूँ। जिनको भी बनवानी है पेंटिंग उनसे फाइनल कराता हूँ। और बड़ी से बड़ी पेंटिंग भी बनती है, पंद्रह फीट तक मैंने बना रखी है थ्री डी पेंटिंग। और छोटे छोटे छः बाय आठ इंच में भी बना रखी है मंदिर की, छोटे छोटे मंदिर की पेंटिंग भी बनती है। जैसे ये इस तरह से छोटे मंदिर की पेंटिंग है बनी हुई है। तो आपको प्लेन बनवाना हो, प्लेन पेंटिंग बनवाना हो, प्लेन तंजोर साउथ स्टाइल में है या कुछ वेरिएशन कर रखा है, थ्री डी पेंटिंग है, इस तरह से बनवाना हो तो भी आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। छोटी बड़ी या स्केच करके बनवाना हो या वर्ल्ड में कोई ऐसा पीस बनाना है जो सिर्फ आपके माइंड में हो, वो भी मैं बनाता हूँ। क्योंकि बस सिर्फ आपको एक्सप्लेन करना है और मैं स्केच करके बताऊंगा और उस हिसाब से आपको वो पेंटिंग बनेगी जो सिर्फ वर्ल्ड का पहला पीस होगा और वो आपके यहाँ ही होगा। तो आप दुनिया में कहीं भी हो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा कांटेक्ट नंबर है nine three one double three double two four three one. और इसके अलावा हर वर्ल्ड में कहीं भी पेंटिंग पहुंचाने की गारंटी होती है। आप कहीं भी रह रहे हो तो बस बाय कोरियर, बाय एयर और कंटेनर द्वारा इस तरह से मैं पेंटिंग पहुंचाता हूं। बस आपको जो पहुंचाने का खर्चा है वो देना है, बाकी तो आप ये चिंता मत करो कि भाई पेंटिंग कैसे आएगी। बस आपको अगर पेंटिंग बनवानी हो तो फ़ोन उठाइए और फ़ोन कीजिए। इसके साथ साथ दिल्ली एनसीआर में होम ये पेंटिंग सिखाता भी हूँ मैं, होम क्लासेस भी देता हूँ और मेरे यहाँ पे भी आके क्लास होती है।
तो आप जो भी बनवानी हो मेरे से कांटेक्ट ज़रूर कीजिए। और अगर मेरे चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो और वीडियो अच्छे लगते हो, पेंटिंग अच्छी लगती हो, तो आप मेरे को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, bell icon को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।